जिन्दगी काटों का सफर है, होसले इसकी पहचान है रास्ते पर तो सभी चलते हैं, जो रास्ते बनाए वही इंसान है अगर कुछ कर गुजरने की ललक और खुद पर पूरा विश्वास हो तो अकल्प्निय बाते भी जिन्दगी की हकीकत बन जाती है ऐसी ही कहानी है, एनराई जोती रेड़ी की नमस्कार मैं हूँ आपके साथ करनी का और स्वागत आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम सफर नामा में लाइफ में कुछ मुश्किलों को दरकिनार कर सक्सेस होने की कई स्टोरीज आपने सुनी और देखी होंगी आज हम आपको ऐसी एक लेड़ी की स्टोरी बताने जा रहे है जिसका स्ट्रगल दुनिया की तमाम लेडिस के लिए एक मिसाल बन चुका है हम बात कर रहे हैं तेलांगरा के वारंगल की जोती रेड़ी की जिन्होंने मात्र पांच रुपे रोस की महनताना पर खेट में मजदूरी की लेकिन अपनी महनत के बाद आज इन्होंने करोडों रुपे की कमपनी खड़ी कर दी है आईए जानते हैं कौन है ये जोती रेड़ी और कैसे एक मजदूरी करने वाली मामदी से महिला करोडों की मालकीन बन गई घर की सबसे छोटी बेटी है जोती साल 1970 में तेलांगरा के वारंगल जिलिन जोती रेड़ी का जन हुआ जोती के अलावा फैमिली में चार और भेने है जिनमें जोती सबसे छोटी है फैमिली की आर्थिक स्थिती ठीक न होने के चलते उनकी पढ़ाई लिखाई नहीं हो सकी थी इसलिए उनकी फैमिली ने उन्हें आनाथाले में छोड़ दिया यहां रहकर जोती पढ़ाई करने लगी और फिर दसवी का एक्जाम उन्होंने फ़र्स डिवीजन से पास किया लेकिन गरीबी के चलते वो आगे नहीं बढ़ पाई आगे पढ़ नहीं सकी 16 साल की उम्र में हो गई शादी जोती के मुश्किले यही खत नहीं हुए सिर्फ 16 साल की उम्र में उनकी शादी करा दिगई उस समय उनके हस्पेंट की उम्र 26 साल की थी शादी के दो साल बाद ही जोती के दो बच्चे हुए उधर घर की आर्थिक सिती ठीक न होने के चलते बच्चों की परविरिश में मुश्किले आने लगी ऐसे में जोती ने हालात बढ़ने की ठानी और घर के पास ही एक खेट में काम करने लगी खेट में काम करने के रोज मिलते थे मात्र पांच रुपे जोती को खेत में काम करने के लिए रोज मात्र पाच रुपे का महनताना मिलता था धीरे धीरे लोगों से मिलना शुरू हुआ तो जोती केंदर सरकार के एक स्कीम के तहत नहरू युवा केंदर से जुड़ी इस सलसान का मेंबर बनका जोती ने फिर से अपने पढ़ाई शुरू कर दी इस दुरान उन्होंने टाइपिंग भी सीख ली थोड़े टाइम बाद साल 1992 में उन्होंने एक स्कूल में पढ़ाना शुरू किया जहां उन्होंने 398 रुपे की सेल्डी मिलने लगी जोती को घर से स्कूल आने जाने में चार घंटे लगते थे तो उन्होंने इसका यूस करना शुरू किया और ट्रेवल के दुरान वो साड़ी बेशने रगी इसे कुछ हट तक घर-खट चलाने में सहायता मिली जोती की लाइफ में ऐसे आया टर्निंग पॉइंट जोती जब टीचिंग कर रही थी इसी दुरान साल 2000 में अमेरिका में रहने वाली एक महिला गाउ में आये और फिर दोनों की मुलाकात हुई इस महिला ने उनको अमेरिका आने का आफर दिया जिसी उन्होंने माल लिया इसके बाद जोती ने अपने दोनों बच्चों का एड्मिर्शन मिशिनरी स्कूल में करा दिया और अमेरिका चले गई अमेरिका आने के बाद जोती ने यहां करीब कई तरह की जॉब की कुछ समय बाद जोती को काम से इससे निकाल दिया गया क्योंकि उनकी वीजा की फॉरमैलिटिस अधूरी रह गई थी इस दुरान वीजा के काम को लेकर जोती अकसर वीजा दफ्तर और कोट के चकर काटने लगी ऐसे बनाई आईटी कमपनी वीजा ओफिस और कोट के दुरान जोती ने देखा कि वीजा प्रोसेसिंग कराने के लिए लोग मुँ मांगी रकम देने को तयार रहते थी इसके बाद जोती ने वीजा कांसलिंग का काम करना शुरू कर दिया धीरे धेरे जोती का ये काम चलने लगा जिसके बाद उन्होंने वीजा मामले में काउंसलिंग देने के लिए एक सोफ्वेर बनाया और इससे कंपनी में बदल दिया आज जोती की बनाई गई इस कंपनी की सोफ्वेर सल्लिशन के रेलाइन समीद कई बड़ी कंपनी, क्लाइंट्स है जोती की कंपनी की वैल्यू करीब 15 मिलियन अमरीकी डॉलर से जादा है उनकी कंपनी अमरीका के फॉनिक्स में है अब उनके पास अमरीका में 6 घर के अलावा भारत में भी उनकी कई महंगी संपत्या है मंजल मिल ही जाएगी भटकते ही सही गुमरा तो वो होते हैं जो घर से निकलते ही नहीं वाकई जोती ने साबित कर दिया कि नामुंकिन कुछ भी नहीं है आज जोती डैडी ना सिर्फ महिलाओं के लिए बलकि उन तमाम लोगों के लिए एक प्रेणना स्रोथ है जो अपनी जिन्दगी में जल्दी ही हार मान जाते हैं तो आज के लिए सफर नामा में इतना ही फिर हाजिर होंगे एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार